कई बार क्या होता है कि चाहे कितनी भी गर्मी के दिन हो, सर्दियों के दिन हो या फिर बरसात के दिन हो, खासकर कपड़े सुखाने का झंझट बहुत ही ज़्यादा रहता है, चाहे घर कितने भी बड़े हो या छोटे। तो आज मैं आपको एक ऐसा आइडिया शेयर करूँगी जिससे ना तो आपको इस तरह के हेवी हेवी स्टैंड खरीदने पड़ेंगे और आप घर में कहीं पर भी कपड़े सुखा सकते हैं, चाहे बंद में, खुले में, कहीं पर भी। तो बहुत ही यूज़फुल आइडिया है, अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर करें। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है साड़ी, तो लेस वाली साड़ी ले लेना है और लेस को मैंने देखिए निकाल लिया है पहले से ही। तो इसी से हम कपड़े सुखाने का स्टैंड बनाएंगे। तो देखिए एक मैंने लेस लिया है और एक देखिए जो गाड़ी के पहिए होते हैं टायर, उसमें ये रिंग लगी होती है, तो वही मैंने ली है। देखिए तो मैंने इसको अच्छे से धो लिया है और नीचे से भी देखिए इसको धोया है, लेकिन थोड़ा-थोड़ा इसमें अभी भी दिख रहा है, तो इसको भी हम साफ़ कर लेंगे। तो चलिए अब हम इसका स्टैंड कैसे बनाने वाले हैं, तो वीडियो एंड तक देखिएगा, बहुत ही अच्छा हम तरीका बताएंगे आपको। क्या करना है, देखिए जो भी हमने लेस निकाली थी साड़ी से वो ले लेनी है। लेने के बाद देखिए आप चाहे तो इसको देखिए सिलाई कर सकते हो, तो ये बहुत ही ज़्यादा मजबूत है और इसलिए मैं ये सिलाई नहीं करने वाली हूँ। और क्या करना है, देखिए जो भी इसके धागे होते हैं वो हमें निकाल लेने हैं। जैसे लेस लगी हुई थी तो उसके छोटे-छोटे जो धागे होते हैं वो मैंने निकाले हैं। अब हमें क्या करना है, देखिए हमें जितनी भी इसकी लेंथ चाहिए उसी के हिसाब से हमें इसको कट करना है। तो मैं अब देखिए इतना इसको कट कर रही हूँ यहाँ से। तो 10 सेंटीमीटर की पट्टियाँ हमें ये कट कर लेनी है। तो जितनी भी हमें चाहिए उसके हिसाब से हम ये कट कर लेते हैं। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ अपने दोस्तों और परिवार के साथ ज़रूर से शेयर कर दें ताकि ये वीडियो उनके लिए भी हेल्पफुल रहे। और चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि क्या है जो भी मैं वीडियो डालूँ वो आपको सबसे पहले पहुँचे और आप उस वीडियो को देख सकें। तो यहाँ पे देखिए मैंने पट्टियाँ कट कर ली है, जितनी भी मुझे चाहिए उसके हिसाब से मैंने कट कर लिया है। अब हम इस रिंग को लेंगे। तो अब हम क्या करेंगे, देखिए रिंग लेने के बाद जो भी हमने पट्टियाँ कट की है वो पट्टी हम लेंगे और पीछे की साइड में देखिए हमें ये बांधना है। तो आप देख सकते हो कि इसमें देखिए बिल्कुल भी हमें कोई होल करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसमें पहले से ही इस तरह के देखिए ये बने हुए हैं, तो इसीलिए मैंने इस रिंग का यूज़ किया है। तो कोई भी हमें कोई छेद करने की ज़रूरत है ना तो हमें कोई कट करने की ज़रूरत है। तो इस तरह से देखिए आप देख रहे हो छोटे-छोटे इसमें पार्ट बने होते हैं देखिए, तो उसमें हम ये डोरी को बांध सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने लेस लिया है, आप चाहे जो इस पे ले सकते हो, लोहे की जो चेन होती है वो आप ले सकते हो और प्लास्टिक की भी चेन आती है वो भी आप ले सकते हो और बहुत ही अच्छा आप स्टैंड बना सकते हो। तो यहाँ पे देखिए जितनी भी मेरी पट्टियाँ हैं वो सारी मैं देखिए इस तरह से बांध लूँगी। इधर देखिए आप देख पा रहे हो।
दो दो हमें गांठ से इसको बांध लेना है ताकि क्या है ये अच्छे से टाइट हो जाए, खुले भी ना, जितने भी हम हेवी चाहे कपड़े कितने भी लगाएं वो बिल्कुल भी नहीं खुलेगी। तो इस तरह से देखिए हमें पूरे में थोड़ा थोड़ा गैप छोड़ के और ये पट्टियों को बांध लेना है। तो चलिए मैं पूरे में ये बांध लेती हूँ। यहाँ पे देखिए मैंने बांध लिया है, आप देख पा रहे हो। अब हमारे पास जो भी क्लोथ पिन है वो हम लेंगे। तो देखिए कितना सुंदर इसका लुक आया है और मैंने यहाँ पे क्लोथ पिन ले ली है। अब हम देखिए क्लोथ पिन को कैसे बांधेंगे तो वो भी आप देख लीजिए। एक मैंने क्लोथ पिन ली और इस पट्टी को हमने लेना है और इस तरह से देखिए इसके अंदर से ये निकाल के और अच्छे से हमें टाइट करके इसको बांध लेना है। तो जितनी भी हमने क्लोथ पिन ली है, जितनी इसकी पट्टियां हैं वो सारे में हम क्लोथ पिन लगाएंगे पट्टियों में। तो चलिए ये हम काम कर लेते हैं। फ्रेंड्स, मेरे लिए सबसे ख़ास बात ये है कि आप इस वीडियो को देश के कौन से कोने से देख रहे हो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, क्योंकि मुझे बहुत ही खुशी होती है कि आप मेरे वीडियो को कहाँ कहाँ से देखते हो, मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने जितनी भी पट्टियाँ थी उसमें सारे में ये क्लॉथ पिन लगा ली है। अब जो बची हुई लेस है उसको हम क्या करेंगे देखिए, तो यहाँ पे देखिए मैंने लेस को ले ली है और इसमें मैं ये जो भी इसके छेद बने हुए हैं बड़े-बड़े, तो इसमें से मैं ये लेस को निकालूंगी और एक साइड में मैंने इस तरह से इसको लगाया और सेम हमें दूसरी साइड में भी इस तरह से ही लगाना है। थोड़ा सा गैप लगा के अंदर से निकालना है। देखिए इस साइड में डाला और अब हमें देखना है कि ये कहाँ से हमारा सही रहेगा, उसी से हम ये निकालेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसको निकाल लिया है और अब ये चारों जो लेस है इसको हम क्या करेंगे, अच्छा सा बराबर करके और इस पे हम गांठ लगाएंगे। तो यहाँ पे मैं ये गांठ लगा देती हूँ। तो देखिए इस तरह से हमें करके देखना है उठा के, ताकि क्या है ये गांठ ऊपर नीचे ना लगे और इसका स्पेस है वो बराबर में रहे। तो यहाँ पे मैंने अच्छे से इसको बांध लिया है गांठ लगा के। और अब ये देखिए जो भी एक्स्ट्रा में निकली हुई लेस है उसको भी हम अच्छे से फिनिशिंग के साथ गांठ लगा के इसको अच्छे से बांध लेना है। और अब देखिए हम आपको दिखाते हैं कि किस तरह का ये बना है, किस तरह का ये लगने वाला है। तो बहुत ही ज़्यादा हम जब कपड़े सुखाते हैं या फिर धूप अगर ना हो, बरसात के दिन हो, तो उस टाइम ये हमारे बहुत ही काम आएगा। और देखिए कितना सुंदर इसका लुक आया है, देखिए आप देख पा रहे हो।
तो मैंने यहाँ पे देखिए इतनी लंबी डोरियाँ रखी है, आप चाहे तो इससे छोटी भी रख सकते हो या फिर आप बड़ी या छोटी भी रख सकते हो। अंदर की साइड में थोड़ा और लगा लीजिए आप छोटी साइज़ में, ताकि क्या है जो भी रुमाल होते हैं, सॉक्स होते हैं, आप कुछ भी उसमें लगा सकते हो और सुखा सकते हो। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक स्टैंड बना लिया है कपड़े सुखाने का। तो चलिए अब हमारे जो भी कपड़े हैं वो भी हम आपको लगा के दिखाते हैं कि कितना ये सुंदर दिखने वाला है। तो चलिए अब आप देख पा रहे हो जो भी मेरे कपड़े थे वो मैंने सारे इसमें लगा दिए हैं। ऊपर की साइड में देखिए सॉक्स लगाए हैं, रुमाल लगाए हैं और यहाँ पे देखिए जो भी बच्चों की टी शर्ट थी वो इसमें लगा के आपको दिखाया है। आप चाहे जहाँ पर इसको लगा के सुखा सकते हो, कपड़े एक साथ सुखा सकते हो। अगर बाहर बरसात आ रही है तो आप देखिए इस तरह से पूरा स्टैंड है जैसे जैसे अंदर लगा के इसको कपड़े सुखा सकते हो, या फिर धूप नहीं निकल रही है आप अंदर सुखाना चाह रहे हो, कहीं पर भी आपको जाना है तो आप इस तरह से बहुत सारे कपड़े सुखा सकते हो और एक दो इस तरह के स्टैंड आप बना लीजिए। बिल्कुल भी हमारे पैसे खर्च नहीं होंगे। क्या होता है कि कोई इस तरह के स्टैंड जो हेवी स्टैंड होते हैं वो नहीं खरीद पाते, तो उनके लिए ये बहुत ही यूज़फुल आइडिया है और मुझे तो बहुत ही ये अच्छा लगा है। मैं ज़रूर इसको यूज़ करने वाली हूँ और करती भी हूँ। तो इसीलिए मैंने देखिए आपको बताया है ताकि आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल रहे। तो देखिए फ्रेंड्स, आप देख पा रहे हो कपड़े सुखाने के बाद भी कितना ये सुंदर लुक आया है। कोई नहीं कहेगा कि ये हमने घर पे बनाया है। बिल्कुल देखिए जो भी हमारे बेकार सामान पड़े थे वो हमने यूज़ करके और एक अच्छा सा स्टैंड बनाया है। तो अगर आपको आज की ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर करें और कमेंट करके मुझे बताएं कि आपको ये आइडिया कैसा लगा। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care, thank you for watching my video.